हलो गाईज एं विल्कम नस अगें तो मैं चैनल पेट्स इंफर मेनिया तो काईज आज हम बात करने वाले हैं all about pointer dog breed जिसको English pointer भी कहा जाता है सारी डीटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं वीडियो केंट तक देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं इस dog breed का origin England से हैं काफी रिसरचे कहती हैं कि यह dog breed England से बिलॉंग करती है बट कुछ रिसरचे यह भी कहती हैं कि यह dog breed Egypt, Spain या इटली से बिलॉंग करती है बट जो recent researches जो modern researches वो यह कहती हैं कि पिछली centuries में यह dog breed जो है वो इंगलिंड में पाई गई थी और उसके बाद यह USI उसके बाद ये dog breed spread होती गई और ये भी कहा जाता है कि ये dog breed हमेशा शिकारी लोग रखा करते थे, जोके परिंदों का शिकार करते थे, जानवरों का शिकार करते थे, क्योंके ये dog breed इसको as a gun dog treat किया जाता था, और जहां पे भी शिकार होता था, ये अपने owner को alert करता था, Average height around 25-28 inches tall और इसका जो weight है that can be 25-30 kg max इस dog breed को 4 different dog breeds को breed कराके breed कराया गया था और जो 4 different dogs थे वो dogs थे Bull Terrier, Greyhound, Foxhound और Bloodhound इन 4 dog breeds को देखके इनकी qualities देखके कैसे dog breed को breed कराया गया कि 4 की qualities जो है वो एक ही dog में मिले और तब जो है वो Pointed dog breed को breed कराया गया था Pointed dog breed एक super active dog breed है जिसको भागना दौरना बहुत जादा पसंद होता है इसके energy level बहुत जादा हाई होते हैं इसलिए अगर आपके पास छोटी जगा है तो then I recommend you आप ये dog breed नहीं रख सकते इसको रखने के लिए बड़ी जगा चाहिए अगर आपके पास एक rooftop है आपके पास backyard है यहाँ आपके पास अच्छा खासा space है then only you can keep this dog breed अगर आप छोटे घर में रहते हो एक कमरे के घर में या अपार्टमेंट में then it will be difficult for you and your dog as well तो आप ऐसा मत करो कि आपके लिए problem हो याँ आपके dog के लिए so अगर आपके पास last space है then only you can keep this dog breed pointed dog breed basically दो colors में आती है that is red and white इनका short coat होता है इनको daily grooming की ज़रूरत नहीं होती short coat की वज़ा से daily grooming की ज़रूरत बिलकुल नहीं होती और इस dog breed को आप किसी भी weather में रख सकते हो बले बहुत जादा गर्मी है बले जादा सर्दी है rough and tough dog breed है और किसी भी weather को easily adopt कर सकती है इनका जो average life span है that is 11 to 14 years जो के average dog से काफी ज्यादा है जो normal dog breeds के life span होते है that is 10 to 12 years लेकिन ये dog breed एक lean muscle dog breed है इसके energy levels भी high होते है इसका immune system भी strong है and they are weather tolerant as well काफी weather को tolerant कर सकते हैं तो इनका average life span भी ज्यादा है it's 11 to 14 years this dog breed is very friendly with your family, your children and your other pets as well अगर आपके घर में बच्चे हैं आपकी family बड़ी है उसमें भी adjust कर सकता है और अगर आपने दूसरे pets रखे में है तो उनके साथ भी काफी अच्छे से रह सकता है without showing any aggression या कोई भी इस तरीके की चीज जो के दूसरे dog breeds mostly show करते हैं दूसरे pets को देखके तो hunting dogs जो हैं वो ऐसे ही होते हैं इनको जादा एक गुसा नहीं आता ये जादा aggressive नहीं होते हैं और दूसरे pets के साथ भी easily adjust कर लेते हैं अगर आप एक ऐसे बंदे हो जिसको dog का drool amount अच्छा नहीं लगता उसका थूख बार बार गिरना अच्छा नहीं लगता आपको ये ची दे रहे हो लेकिन naturally जो है pointer dog का drooling amount बहुत जादा लो होता है pointer dog को American Kennel Club ने 1884 में officially registered किया और American Kennel Club की ranking में this dog ranks on 103rd number So guys this was something about pointer dog breed I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो भई like करतो subscribe करतो comment में ज़रूर बताना अगर को information missing है तो love you all